बेटा जी साथ आज दा जो टॉपिक है उसने अंदर आसी डी ब्लोक इसनों कम्प्लीट करन जा रहे हैं सिर्फ अपने दो रियेजेंट स्टेडी करने वाले रहेंगे इस तो बाद आपना जो डी ब्लोक है वो फिनिश हो जेगा आज जासी स्टेडी करांगे के टू सी आर टू ओ सेवन पटाशियम डाइक्रोमेट एंड के अमनोफोर पटाशियम परमेगनेट इनना दा प्रेपरेशन एंड इनना दा केमिकल प्रॉपर्पर्टीज इनना दे केमिकल रेक्शन दे अंदर के वरी अपारम बोर दे एक्जाम दे विच्चे सिर्फ पांज नमबर दा जला क्वेश्चन है वो कुछ केमिकल प्रॉपर्पर्टीज दे विच्चों ही पूछले जन्दा है ता के वरी बच्चे इसनों इंपोर्टन ना समझ दे होए इसनों लीव कर जन देने छड जन देने ता एक्जाम चे जाके फिर जाके वो मात खा जन देने तो तुसी एक कॉप्पी पैन उठा जलो जिए लगा मरव चलोजि ए उससा जाट ज घर के टुसेय लगा इक थाट। सु थे ओर्टनाम्टशन बेर्ट्छी एि पार्टन पंपॉ ट्र ez च्र oxo anion of metal these oxidants are generally formed by the reaction of metal with oxygen at high temperature as the oxidation number of the metal increase iron character decreases in the case of manganese mn2o7 is covalent green compound so what is said in the slide that when the oxidation number of metal increases then the iron character will decrease in the form of covalent character will increase in the form which we have seen in the block that the oxidant number is plus seven to reach increase in the form of covalent character will increase in the form of covalent character in the form of covalent character will increase in the form of covalent this compound is orange color crystalline compound k2cr2o7 potassium dichromate potassium dichromate lab easily available strain say 2 Arya am concentration engineer lab agent lab physical appearance is oh उसनों देख सकते हो, बहुत सारी टाइट्रेशन प्रैक्टिकल दे अंदर भी तुसी इना दोना दा यूज कर लियो गैन जो ड्रा स्ट्रक्चर एंड राइट दा हाइबर्डिजेशन ओफ क्रॉमियम इन इट जो के टू सीर टू ओ सेवन है उस दे अंदर तुसी अगर स्ट्रक्चर ड्रा करना हुए उस दा जा खाइबर्डिजेशन लिखना है क्रॉमियम दा तक की में लिख सकते हो तो बेसिक इंट्रोड़क्शन पर लाँ देख रहे हैं सी के टू सीर टू ओ सैवन कंसिस्ट अफ तू सी यार ओ थरी यूनिट मतलब जो पताशिम डाइक्रोमेट है उस दे अंदर दो जूनिट सी आर ओ थरी दे होंगे जो की ऑक्सिजेन नाल लिंक्ड होंगे सी यार ओ थरी ओ दोनों सी यार ओ थरी एक ऑक्सिजेन नाल बाइंड जा ब्रिज्ड होंगे हाइबरिडाइजिशन नौड आउट जो क्रोमियम दा है उस दे अंदर सानो चार सिग्मा बॉंड दिखाई देंगे तो इस दा मतलब ओ ऐस पी थरी हाइबरिडाइजिशन भी रहेगा हुन इस दे अंदर देखो आपनों सी ओ थ्री और सी ओ थ्री ए दो जोनेट जो है ऑक्सिजिन ना बाइंड़ दिखाई दे रहे हैं तो यह वाली ऑक्सिजिन जो है दो क्रोमियम ना बाइंड़ है बट यह वाली जो ऑक्सिजिन ए एक क्रोमियम ना बाइंड़ है और तो जो ऑक्सिजिन ब्रिज ऑक्सिजिन है इना दोना दे अंदर इना जोडन दा कम कर रही है उस दे अंदर जो बॉंड एंगल है ओ एक सो छबी डिग्री दा बन के आ रहे है 126 mc क्यों question पुछे जानेंगे अगे जाके तो एथे बहुत सारी जान करी है उसनों अपने दिमागते रखो फिर जो chromium and oxygen दा जो भी बॉंड है ये वाला chromium oxygen this one is also chromium oxygen this one this one this one and this one इना दी अगर bond length देखिए तो ये 163 mc निकल के आएगी पर ये oxygen जड़ा के दोनों chromium दनल जुड़या होया अगर इस दी असी bond length देखिए तो ये 179 mc निकल के आएगी तो ये oxygen जो की दोना पास से तो chromium दनल जुड़या है इस दी bond length जड़ी 179 जड़ा है उस oxygen नलों जो की one hand तो chromium दनल लिंक ने 163 mc तो इस दी के नल दो पासियम आएण जोड़के ये potassium dichromate बनिया और इस दा चार्ज माइनस टू नेक्टिव है method of preparation of potassium dichromate असी potassium dichromate नू chemically reaction दे नल की में prepare करना है तो reaction delay reagent लिको reactant 4 FeCr2O4 plus 8 Na2CO3 sodium carbonate और 7 oxygen के molecule 7 oxygen के molecule है और इसका reaction होकर के 8 unit 8 molecule यह 8 mole बनेगा सदिकोल sodium chromate Na2CrO4 और 2 mole Fe2O3 और 8 carbon dioxide के mole 7 oxygen के mole जो है वो 8 carbon dioxide मोल दे अंदर convert हो रहेने इस तरह देख chemical reaction दे विच्चो objective question पुछे जानगे इस chemical reaction नो तुसी लिखे देखो इना दे मॉल्व गएरा जड़े है उसनों learn रखो अगे जाके तो डिकाम आएगा फिर असी बना रहे हां potassium dichromate अभी तो potassium dichromate नहीं बनेया आसी basic reagent यह लेके चल लें इस तो सादिकोल यह first reaction चे product आगे जिना विच्चों असी Na2CrO4 जो पहले step चे बनेया उस Na2CrO4 नो एसदिक medium चे असी अगर रख देयां acid दिनने उसनों तो सादिकोल चेंज हो जेगा Na2Cr2O7 Na2Cr2O7 दो sodium आयन और water molecule हाजे भी सादिकोल यह potassium dichromate नहीं बनेया विकाज इथे सादिकोल sodium dichromate बन रहे है और यह तो दी जगा अगर यह थे के आ जावे ता K2Cr2O7 potassium dichromate बनेगा नेक्स्ट आसी इस परड़क्ट नो उठाके तीसरे स्टेप दे अंदर 2 KCl दे नल रियक्ट करवाँगे रियक्शन तो बाद सादिकोल K2Cr2O7 और 2 NaCl molecule आंगे और सादिकोल फाइनल परड़क्ट जो आसी बना जा रहे हैं सी K2Cr2O7 और जनरेट हो गया तो ए तिन बेसिक रियक्शन तो बाद हासी potassium dichromate बना लिया potassium dichromate K2Cr2O7 इसका कुशिंपोर्टन प्रपरटीज potassium dichromate is a very important chemical used in leather industry and as an oxidant for preparation of many azo compounds chemical industry दे अंदर इसला बहुत है इंपोर्टन यूज है और बहुत सारे होर azo compounds बना अंदर ली इसनो बढ़ते हैं लेब दे अंदर और सब तो इंपोर्टन चीज leather industry इसनो असी बोल दे हां tanning tanning of leather मतलब leather दी सफाई करन दे लई इसनो यूज किता है जित्थे भी leather दे वड़े वड़े factory दे यूनिट लगे हों दे है उत्थे असी इसनो यूज कर दे हैं leather दी सफाई वास्ते और उत्थों जो भी leather दे अंद the smell जा होर गंदगी नो remove करके प्योर लेदर जड़ा बनाया जांदा the chromate and dichromate are inter convertible in aqua solution depending upon pH of solution chromate dichromate जो ही छोटा unit निकल के आएगा chromate अज क्या रहे हैं कि chromate तो असी dichromate बना सकते हैं और dichromate तो chromate बना सकते हैं सिर्फ फर्क किया कि chromate दा pH चेंज कर दो तो dichromate बांजेगा dichromate दा pH चेंज कर दो तो chromate बांजेगा pH चेंज करना मतलब है कि किसे नो acidic medium चे रखो acidic medium ची रखनते कोई दूसरे compound चेंज हो जेगा और उसनों basic medium ची रखो ता ओ फिर तो पहले medium दे अंदर change हो जेगा the oxidation state of chromium in chromate and dichromate is same चाहिए chromate और dichromate दोनों दा pH अलग अलग रखनते अलग color compound सानों मिल दिया बत यह देख्या गया कि जो इन दा oxidation state है chromium the oxidation state है दोनों compound दे अंदर chromate और dichromate दे अंदर ओ प्लस 6 ही निकल के आएगा तो chromate नूँ अगर acidic medium ची रख्या chromate नूँ acidic, h positive wine मतला acidic medium, acidic medium ची रख्या तो साथ कोछ dichromate बनेगा नाल water generate होएगा और अगली reaction ची देख्यो तो जो dichromate है उसनों basic medium ची रख्या दे नाल इस dichromate नू basic medium ची रख्या दे नाल ओ chromate आयन दे अंदर change हो जाएगा the chromate ion is tetrahedral and dichromate ion is consist of two tetrahedral sharing one corner with chromium oxygen chromium bond angle 126 आसी पहला भी इस दा structure dichromate दा देख चुके हैं जेदे विचे CROCR मतलन इन दे अंदर जो bond lens सीगा एक सोच बीडी दा सी एक कहरें ने कि जो chromate है only chromate वो tetrahedral है बट dichromate अजिहा एक compound नान दा जे दे विचे CROCR दे विचे bridge एक oxygen bridge oxygen दा कम कर दिया CRO3 CRO3 दे अंदर और इस oxygen दे नाल जो bond बनेगा वो एक सो शबी डिग्री दा बनेगा इस देखो तो जो chromium है चार oxygen जोड़के एस आनू chromate दा basic structure वरे दस रहा है तानू question आजवे के chromate का जो skeleton structure बनाओ तो इस तरह के नाल असी बना सकते हैं CRO42 negative chromate आइन और अगर असी dichromate आइन बनाना है तो तेन एक oxygen नाल दोनों साइट तो पलना chromium binded है और दोनों chromium जड़े है वो तेन तेन oxygen दे नाल next binded है और center वड़ा oxygen जो के दोनों chromium नों पकड़े हुए है उस दे अंदर 120 degree दा angle है और chromium oxygen bond length bridge oxygen दे नाल एक सो उनासी 179 picometer और chromium oxygen जो cr o3 वाले oxygen है उना दे नाल जो bond length है 163 picometer निकल की आएगा और इस compound वासी dichromate आइन आख रहे हैं होन तक जो पढ़े है उस दे बिचो mc के question ले लेने है पता लगे आसी किनना के त्यार नल पढ़े है in the conversion of chromate to dichromate chromate to dichromate बनाना है how many mole of sulfuric acid is involved 10 0 5 or 1 answer is 1 तो असी अगर chromate to dichromate बनाना है तो एक mole sulfuric acid नाल ही एकाम हो जाएगा in K2Cr2O7 how many tetrahedral unit are present तो tetrahedral unit आहे पहला भी पढ़ चुके हैं किनने tetrahedral unit रहेंगे no doubt it is two unit CrO3 CrO3 2 unit C जड़े एक oxygen जड़के tetrahedral 2 unit C जड़े के एक oxygen जड़के K2Cr2O7 बना रहे नहीं 4 FeO Cr2O3 और 8 Na2CO3 sodium carbonate 7 oxygen यह असी रेक्शन पहला स्टेप पढ़े यह सिगा डाइक्रोमेट प्ताश्यूम डाइक्रोमेट बना दे लई और कहरेने के पहले स्टेप दे अंदर इसनों जो असी यूज कर यह तो इन दिस रेक्शिन दा करेक्ट प्रड़क्ट्स आर दे करेक्ट प्रड़क्ट के लिए सिगे पहले स्टेप दे डाइक्रोमेट प्रप्रेशन दे तो क्या यह वाले सी असी पढ़े असी हां जी के 8 oxygen आठ 7 oxygen तो 8 carbon dioxide बने सी देखो बैटा एदे अंदर तुसी रेक्टेंट और प्रड़क्ट इनन दे मॉलीक्यूल्स नूँ काउंट करके भी अंसर दे सक देओ अगर था देकुल एक्जाम दे अंदर इनना टाइम है तो तुसी आठ नियू सो बहुत करो क्रोमियम काउंट करो जो ता डे परड़क्ट विच है और नहीं ता डे रेक्टेंट ची होन चाहिए इस तिरके नल भी अंसर दे सक दियो जाँ प्रैक्टिस कर लो ताकि तहानों एक काउंटिंग ही ना करनी पवे के पहले स्टेप वली रेक्शन के ली सी डाइक्रोमेट बनाने ली उस तो बाद सेकंड स्टेप और थर्ड स्टेप देविच आठ डाइक्रोमेट बने गया सी तो इस देविच पहला सारी ऑप्श के आशी इस स्टेप तो जो परडक्ट मिलेगा वो ए गेन करें से प्रॉपटिस ऑफ के टू सी आल टू सी याल टू ओ सेवन प्रॉपटिस ये अंदर सब तो पहलना आशी देखांगे के के टू सी आल टू ओ सेवन पताश्यू डाइक्रोमेट अल्कली नाल खार नाल कि में reaction कर दा है के टू सी आटो सेवन अगर आसी के ओ एक्षिनल रियक्ट करवाई यह था एक के टू सी आर ओफोर पताशियम क्रोमेट बना रहे हैं तो मतलब आसी पहला भी पढ़ चुके सेगें कि जो दाइक्रोमेट है और बेसिक मेडियम चे क्रोमेट बनाएगा और जो क्रोमेट है और असदिक मेडियम चेए बापस तो सन्न दाइक्रोमेट देवे ओके टो एक्षिन जाद रखना है के डाइक्रोमेट के वह चना रएक्ट करके 2K20C Aj Fall और वाटर मॉलीकूल बनाएगा पताश्यम क्रोमेट आगे के टू सी रॉफ ओ फॉर ऐस्दिक मीडियम चे अभी पताश्यम क्रोमेट नू ले लिया और इसनों एस्दिक मीडियम देखो एक मॉल सल्फिरिक आसेड दा यूज करा और इस तो सानों डाई क्रोमेट बन गया के सी ये टू सेवन इत दोनो़ ही डेक्षिन बहुत इंपरटन्ट ए है ओरक्विट रेड चलर होँगा सादा ये लो हो ओक्रोमएट दा जो बावेट होएगा बाद कि मिढा धिक लोह कमेंचित अंदर कि में अनदर चेझ को जाना है औ след عند न ND क sı attन將 तो मतलब ओरंज रड कलर तो जैलू कल रोजएगा Miche अंच भापस और इस बिखाइब लिए नहीं दें सनो कोई molecule ता किसे test tube दे अंदर दिखाई नहीं देने लगा तो molecule जो इसना color है वो ही इसना test है अगर yellow color आ गया तो मतलब है के chromate आइन बन गया और orange red color आ गया तो मतलब है के dichromate आइन बन गया तो याद रखो कि जो dichromate है वो basic medium चे chromate देगा और chromate जो acidic medium चे dichromate देदेगा यह दोनों reversible reactions है actions of concentrated sulfuric acid पहलना ता असी potassium dichromate K2Cr2O7 दी basic reaction देखी होन असी acid dynal sulfuric acid ना reaction देखनी है इस दी क्योंकि कही बार जो तो और question चार पांच नमबर आएगा वो देविच इस तरके ना लाएगा के K2Cr2O7 दी KOH ना किया reaction है then H2SO4 sulfuric acid के reaction है तो एक एक reaction जड़ी है तो आड़ी एक एक नमबर दिया इसनों practice करो त्यानल देखो समझो और लेख के देखो और learn रखो इसनों जाद रखो तो action of concentrated sulfuric acid दी असी दो टाइपना reaction पढ़ दे हैं in cold and in cold असी थंड़ी reaction करनी है और एक गर्मी temperature थोड़ा देखे फिर से reaction करनी है cold दे अंदर reaction K2Cr2O7 sulfuric acid अगर cold है तो reaction के अंदर CRO3 बढ़ेगा और साथ देकोल potassium hydrogen sulfate potassium hydrogen sulfate परड़क्ट बानगा नाल बाई परड़क्ट वाटर निकल रहा और इससे तेके नाल इससे reaction नों असी on heating दा mixture अगर असी इस mixture नों मिला करके थोड़ा heat कर देता heat कर देता heat कर दे सार की होगा के molecule दी reacting species भी अपने आप देखो वाद गी तो हून 8 molecule sulfuric acid दे react कर रहा और 2 molecule K2Cr2O7 दे react कर रहा on heating heating करन थे then साथ देकोल पहला जड़ा के only CrO3 बने आ सीगा heating ते सानू potassium sulfate K2S4 और इस दी जगा ते सानू chromium sulfide Cr2SO4 3 sulfate जड़ा product मिलेगा और water molecule एक मिलदा सी फिर सानू 8 water molecule मिलनगे और सानू 4th product एक extra भी मिल रहा 3 oxygen के molecule भी मिलनगे अगर आसी एसे reaction नो heat करके कर रहे हैं oxidizing property तो जो K2Cr2O7 है इस उनों आसी एक oxidizing agent भी यूज़ कर देयां तो oxidation करवान दे लिए आसी alcohol वाले lesson चे oxidation पढ़ देयां aldehyde चे oxidation पढ़ देयां फिर carboxylic acid चे oxidation पढ़ देयां तो oxidation करवान दली oxidizing agent दी तरह भी आसी K2Cr2O7 नो यूज़ कर देयां तो potassium action of potassium iodide तो oxidizing property दे अंदर potassium iodide दे नाल उन्दे को क्वेश्चन आ गया के के टू CR2O7 दी के आई ना reaction कराऊ के टू के टू के टू के टू CR2O7 potassium dichromate दी potassium iodide ना reaction दसो तो iodide reaction दसने ले तो उसी थोड़ा सा sulfuric acid आपने पलो मिलाना पे गा विकाज एस्टिक medium ची reaction करानी है देन असी इस तो बनावागे potassium sulfate chromium sulfite और iodide निकलेगा और water ओके तो के आई दी reaction अगर potassium dichromate ना होएगी तो ए सारे product बरनगे और इस नू देखो ना ता ता नू क्या जाएगा पान नू और ना ही ता नू दस्या जाएगा यह अंदर कोई हिंट इसनों तुसी अपने आप इंसर्ट करना है रेक्षिन ने अंदर और यह वाले product बनाने है बैलन्स करने लिए सेवन एच्टो एसो फोर आएगा 6 क आई आएगा 4 के टू एसो फोर आएगा और थ्री आयोडेन molecule निकलन गे 7 वाटर मोलेक्यूल देना ओके तो अभी देखो इधर बैलन्स करने लिए 7 और 6 यूज़ करा इधर 4 3 और 7 यूज़ करा ठीक है जी तो ए बैलन्स वाले ज़ेडी molecularity है एभी तुसी तिया आंदेना देखो action of hydrogen sulfide तो एक reaction था नो आगी के potassium dichromate दी की जाई ना reaction करा हो दूसरी reaction आगी के के टू सी आटो सेवन दी hydrogen sulfide h2s देनाल reaction करा हो h2s ना reaction का नवेली भी सनुसल्फिरिक एसादी यूज़ करना पेगा और इस देखे परड़क्ट मिलेंगे potassium sulfide potassium sulfide chromium sulfide और sulfur और नल वाटर मॉलिक्यूर आयोडी इन दी भी जाए अभी sulfur आ रहे है नेशन sulfur आ रहे है तो balance currently चार मॉल sulfuric acid 3 मॉल h2s जो की 3 मॉल ही sulfur बना रहे हैं 3 मॉल h2s दे 3 मॉल sulfur दे रहे हैं और पहली रेक्शन चे भी 7 मॉल water के ही दूसरी रेक्शन चे भी 7 मॉल water के निकल रहे हैं action of sulfur dioxide sulfur dioxide SO2 तो हुन सब्सक्राइक पूरा question frame हो गया के give the reactions of K2Cr2O7 with potassium iodide hydrogen sulfide and sulfur dioxide अगर तिन्नों रेक्शन आ करके तानों पांज नंबर दा question आ गया और तुसी ए तिन्नों रेक्शन देखो इस तरी के नल करनी है इस दी practice जरूर कर लाना तो SO2 sulfur dioxide reaction होएगी यह ionic reaction करके तो CR3 positive और sulfate और water ion balance करनी तो oxidizing properties oxidizing property अभी आ रहे है कि action of oxidizing property ही पड़ रहे है तेने रेक्शन आ करिया चौक्ती रेक्शन हागिया फेरस असल्फेटनल यही रेक्शन important है फेरसल्फेटनल और फेरसल्फेटनल रेक्शन करने लाई सानु पहला के तो CR2O7 sulfuric acid देनल रेक्ट कराके यह first step जड़ा करना पेगा और इस step दे अंदर four moles of sulfuric acid यूज़ करके three nascent oxygen रिकल रहे है अभी जो इस जगत बनेया इन नेसंड ऑक्सिजिन थ्री नेसंड ऑक्सिजिन फेरस शिल्फेटनल रेक्ट करवा के दूझे स्टैप दे अंदर उस्तों असी जड़ा final product बना रहे हैं फेरस शल्फाइट और water molecule इस बैलन्स इना समप करना है समप दले एरो तो इद्धले साइड और तो उद्धले साइड दे एतिन्यों oxygen कटेगे water molecule देखे जाए तो water molecule नहीं कटे जानगे सारी रेक्शिन और एडप कर दो एड़ आप करना तो बाद साथ रेक्शन मिलेगी के टू सी आटू ओ सैवन एच्टू एसो फोर एच्टू एसो फोर जो इन्हों कैल्कुलेट करके कथा लिखना है नाल ए फेरस सल्फेट और ए ऑक जेड़े है क्रॉस जेड़े है इन्हों कटिंग होगी प्रोपर्टी आसी प्रैमरी ते स्केंडीर अलकोहल दनाल एनदा बहुत इंपोर्टन प्रोपटी है के टू सियाटू एजेंटी तरह रेक्ट कर दाया ते उक्सिडाजिंग प्रॉपर्टी और एंसकी जेएंट्परेमरी अलकोहल दनाल की मिलेक्शन हो रहा है अगर इसा जगा त्यासी के टू सीयर्टू ओसाइवन भी लेख लेंदे तो चलेगा तो मतलब के जो प्रेमरी अलकोहल है उस दी ऑक्सीडेशन करनी है के प्रास्यूम डार्क रोमेट दी प्राइजन्स चे तो अलकोहल सनु देगा अलकोहल तो अलकोहल तो अल्डी हैड बनेगा अगर ईढ़ेए देखो साँझस सक्घिय लकोहल है है इस फिर संदॉल कोहल प्रेमडिबान कोहलिव 12 कोहलं सो हे तो अलकोहल दी हाइड ऑर अगर आस्याय विवस ही ओक्सीडेशन कर दी तो अल्डी हैड्यक्चिडो नों और 13 अलडी हाइड ogyदाई कर दिए तो इट मींज के प्रेमरी अल्कोहल का ऑक्सिदेशन करो तो एल्डी हाइड का फृर्दर ऑक्सिदेशन करो तो एसेड कार्बोक्सिलिक एसेड मिलेगा फोरमेशन औफ क्रमाइल कलराइड एक इंपॉर्टन टेस्ट है जैड़ लैब जे अंदर भी तुसी करूगे interesting and very important test chromyle chloride chromyle chloride नो असी बनाना है तो इस देले ही जो reagent है potassium dichromate 6 sulfuric acid और 4 sodium chloride molecule लिए और potassium hydrogen sulfate sodium hydrogen sulfate potassium hydrogen sulfate sodium hydrogen sulfate और ये सदेकल बन गया chromyle chloride CRO2 Cl2 Null 3 water molecule भी generate हुए तो important reaction है बैटा एदे कित्थो reagent reactant केड़े होंगे और इसनों केड़े product बनगे एक chromyle chloride test नो भी याद रखना इसनों असी chloride the presence delay भी check कर देया use of potassium dichromate जो असी properties and preparation पढ़ा है potassium dichromate इसने कुछ use देह देया in the manufacture of pigment and in the manufacture of ink बहुत सारी जड़े इंक वगेरा जड़े है printer दी इंक होई writing इंक होई और सारी इस तो ही बन रही है K2C 207 और solutions of potassium dichromate in concentrated sulfuric acid is used to prepare glassware जिनने भी कंच के बर्तन है उन्हों बना देले कंच देख कुछ भी जखो glass होगे जाक तोरी होगी oven वाला class होगया जहां फिर lab दे अंदर बहुत सारे glassware रही यूज कर देया वो सारा इसनों असी की कर देया solution of potassium dichromate potassium dichromate and concentrated sulfuric acid दे अंदर mix करके असी glass preparation दे अंदर इसनों यूज कर देया इसनों असी देखो chromic acid बोल देया है याद रखना potassium dichromate and concentrated sulfuric acid दे इड़ा solution है वो chromic acid है इंदा manufacture of chromium compound such as lead chromate and chrome alum manufacture of chromium compound chromium compound रखे वेदे इंदर CR 2 atom जुड़े हों देज करके chromium compound बहुत सारे बनाने लई वी इसना प्यों किता है यंदा है इन्नों आसी oxidizing agent ती तरह भी यूज कर देया ऑक्सिडाइंग अल्कोहल तो अल्डी हाइड अल्डी हैड तों कर्भॉक्सिल का सिर्फ गरा सी बनाने या oxidizing agent ती तरह यूज करके dyeing dyeing मतलव के इसनों असी किसे चीज नों dye करन देले dye करन देले मतलव coloring देले भी यूज कर देया इन टैनिंग ओफ लेदर very important uses the tanning of leather tanning word दखो याद रखो tanning of leather tanning of leather मतलब leather दी सफाई वासते नी डाएक्ट पशेहां तो जो भी उनन डी काल चमडी यदिया तक आंदिया उननी अधि Falcon's मेल coastal बैक्टेडिया-वाइरस हों द्या तρέक क्या वियानदर साहूं कर टय एंनदर हों गराईवत सारी तरुएंदर ही पहταला है यूजे इन डितेक्शन और क्लॉराइड आऀ आही एक क्रमाईल क्लॉराइड टेस्ट लगायासी 1947 क्रोमाइल क्लॉराइड टेस्ट मतलग किसे टेस्ट ट्यूब जब किसे रियेजेंट दे अंदर क्लॉराइड है जा नहीं है उसनों चेक करन लएई आसी टेस्ट लाने है क्रोमाइल क्लॉराइड टेस्ट एक क्रोमाइल क्लॉराइड टेस्ट देड़ा है वह भी पताश्रीम तो बीना नहीं लग सकता हुँन तक जो पढ़े आ इसने question देख लो एक बार solution of K2Cr2O7 in concentrated sulfuric acid असी हुने पड़के हटे हैं के solution sulfuric acid that is chromic acid secondary alcohol with acidified dichromate solution give secondary alcohol तो की बनदा है that is ketone complete the following reaction इस reaction नो complete करो के सोड Na2Cr2O7 2KCl यह last step है potassium dichromate बना अन्दा जोड़ा है potassium dichromate बनाया सी पहले step दी पहला आसी MC के ऊचे question कर लेया और इस दे अंदर फिर की बनेगा अन्दा है potassium dichromate के 2Cr2O7 और इस दे अन्दा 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 है यह है alkaline direction को और alkaline direction तो बाद साड कोल जो डाइक्रोमेट है ओख क्रोमेट ही बनाये कर दा है है balance ना following reaction balance करनली किन्ने unit आते किन्ने मॉल सलफीर कर दे लग न्दा के मतलब के k2c7 sulfuric acid और H2S यह H2S वाली रेक्शन हा पताशियुम डाइक्रोमेट दी H2S hydrogen sulfide reaction तो किन्ने मौल sulfuric acid किन्ने मौल आजी एक पढ़ आ सेगा कि जिन्ने मौल एथे H2S सेगा उनने मौल ही साथ को sulfur निकले आ सेगा तो की सिगा 4,3 आगे फिर सिदर 3,7 सुचो पहले वाला ही एंसर सदा कर थ्री मोल आसी ह्ट ऐसी यूज़ करके थ्री मोल ही सलफर कड़े हैं सेवन मोल वाटर आयां सिगा और चार मोल आसी सलफिरिक ऐसर यूज़ करें सि पताशियम पर मेगनेट next रेजिट है सदा के एमनो फोर पताशियम पर मेगनेट यह भी ओना ही इंपोर्टन है जिनना के टू सी आर टू ओ सेवन अगर इस दी असी स्केल्टन स्ट्रक्चिर देखिये के एमनो फोर दा तो के ब्रेकट तो बार एम एन टेट्राहेडरल शेप मना रहा एमन देनाल डबल बाउंड देनाल टेन ऑक्सिजन और एक सिंगल बाउंड एक ऑक्सिजन जुड़े होया इस मैगनेस देनाल डबल बाउंड ऑक्सिजन डबल बाउंड ऑक्सिजन डबल बाउंड ऑक्सिजन सिंगल बाउंड ऑक्सिजन और यह tetrahidal shape है और इस तरह के दी यह shape लिए है कि MnO4 है one negative iron और इस तरह के दा सनु अगर lab ची देखिए ता यह dark violet color दा दिखाई देगा अगर सनु थोड़ा सा black color दिखाई दे रहे है dark violet color जो की appearance थोड़ा सा black color दी ही दिखाई दे रहे है purple color substance है potassium permanganate structure देख लेस दा तो potassium permanganate is prepared by fusion of MnO2 with an alkali metal hydroxide and oxidizing agent Kno3 इस उनु पर पेर करने लिए सानु एक condition चाहिए यह कोश चाहिए दा इस तो बारा सी KmnO4 बना सक देया जनकी MnO2 4KOH molecule और oxygen लेकर के K2 MnO4 जनकी एक ही step दे अंदर reaction complete का दता जनकी K2 Cr2O7 potassium dichromate दे लिए सी 3 step दे अंदर preparation करी से K2 MnO4 KmnO4 in laboratory, magnease to iron salt is oxidized by peroxy-disulphate to permanganate. इंपोर्टन एक यह आइनिक रेक्शिन है कि मैंगनेज 2 पोजिव आइन SO2, O8, 2 नेगटिव आइन, 8 वाटर मोलेकूल नर रेक्ट करके Mn, O4, 1 नेगटिव, 10, SO4, 2 नेगटिव, O16, हाइदिव आइन देगा Magnate and permagnate ion are tetrahedral, the green magnet is paramagnetic with one unpaired electron but the permagnate is diamagnetic, तो असी इसनी अंदर देखो, तो एक कल्दर जड़ा है कल्दर देखो, कल्दर भी चेंज हो गया, एदि अंदर दो double bond oxygen है tetrahedral magnet green ion, और purple color दे अंदर जो है, वो तिन double bond oxygen bond है tetrahedral permagnate purple ion है, तो क्या है, green magnet is paramagnetic है, यह paramagnetic है, with one unpaired electron, इन्हें चाहनों एक unpaired electron दिखाई देगा, देखो, यह O negative है, but the permagnate is, permagnate जिड़ा है, वो diamagnetic है, diamagnetic है, इस दे अंदर सनों कोई भी unpaired electron दिखाई नहीं दे रहे है, तो मतलब के, इस दे अंदर एक magnetic, magnet है, tetrahedral, एक magnet green है, एक permagnate purple है, permagnate Kmno4 potassium permanganate और एक 2mno4 a potassium magnate green आई है Kmno4 potassium permanganate दे लई acidified permanganate solution oxidize oxalate to carbon dioxide iron 2 to iron 3 nitride to nitrate and iodide to free iodide इस थिरी दे अंदर देखो बहुत कुछ दस्या के एसदी फाइड पर मेगनेट सलुइशन अगर असी एसदी फाइड इस दे अंदर एसदी फाइड थोड़ा सा एसड मिला दिये सलुइशन यंदर एक ही करेगा ऑक्सी डाइज आक्सी डाइज डेट दे अंदर आएगे जो की आक्सीडा Bennett करेगा कर अशालेटangan तो कारभन डा एक्साइड ओकजालेट नुल कारभन दा इस द मीदर औक्सीड करेगा आरेन 2 नो आरेन 3 दे अंदर और नाइट्राइट नो नाइट्रेट दे अंदर और आओ डाइड नो फ्री आओ डाइड आओ दे अंदर चेंज कर देगा method of preparations of potassium permanganate step 1 preparation of potassium permanganate from parolocyte MnO2 इस तो असी step 1 दे अंदर MnO2 लिया और को एचना रेक्शन करा और के ClO3 की रेजेंट यूज करके आसी के MnO4 बना लिया नल के Cl प्लस वाटर मोलेक्वल रेलीज होएगा second reaction दे अंदर MnO2 को और के अनो 3 ले लिया के ClO3 की जगा के अनो 3 ले लो तो के टू MnO4 के टू MnO4 सानू मिलेगा MnO2 Potassium Carbonate Oxygen Denal K2 MnO4 और 2 Molecule of Carbon Dioxide MnO2 4 KOH Oxygen Denal 2 K2 MnO4 और 2 Water Molecule तो देखो बिटा के टू MnO4 बनांदे के टू MnO4 बनांदे साड़े को तिन रेक्शन आ गी यहां और के MnO4 बनांदे साड़े को एक रेक्शन है जिने विचर के ClO3 दा यूज किता है और खार दा के ओएच दा बाकी इस दी जगह अगर असी के अनो 3 यूज कर देयां के टू MnO4 बनेगा तो यह दोनों रेक्शन अगर ही जाद रख लिए तो सनु रेगा कि देखो बेसिक रेजेंट सेम है इनन दे अंदर चेंज करन तो बात सनु के MnO4 जां के टू MnO4 मिलेगा method step 2 दे अंदर oxidation of potassium magnet K2 MnO4 जड़ी के ही तेने रेक्शन दे अंदर बनाया उसनु आसी sulfuric acid देना react करवाना है और sulfuric acid दे रेक्ट करवाना तो बाद सादे कोल के MnO4 जो असी चानने सी जो के इसी पहली reaction चे फेल पहले step चे ही बना लिए असी एथे सानु जो बाकी दिया तेने रेक्शन देखिया उनना दुप्ते एक्स्ट्रा वर्क करना पएगा फिर जाके सानु के MnO4 मिलेगा इस तरी के नल भी असी के MnO4 बना सकने है और इस reaction तो भी के MnO4 बना सकने है तो मतलब के असी के MnO4 जहां तो इस step याद रख लो के MnO4 बन जेगा अगर असी इस तरी के नल रेक्शन कर दें तो पहले step चे साद कोल के 2 MnO4 बनेगा के 2 MnO4 बनन तो बाद असी दूसरे step दे अंदर फिर उस सल्फिरिक एस नल रेक्शन रेक्ट कराके इसनू के MnO4 देंदर चेंज कर सकते है जहां के 2 MnO4 नू फोर कारबन डाइक्साइड और वाटर मोलेक्यूल नल रेक्ट कराके के MnO4 बना सकते है जहां वाटर और साइड परड़क्ट निकल जेगा ओके तो असी चाने से जो बनाना के MnO4 ये दूसरे step दे अंदर साथ उकल आ गया पताशियम मैगनेट विद कारबन डाइक्साइड एंड वाटर गिब्स परमेगनेट पताशियम बाइक्साइड और आल आल अवव तो मतलब पताशियम मैगनेट जो है पताशियम मैगनेट के MnO4 ये कारबन डाइक्साइड दे न आल सानो इस सारे reaction देंदा है तो पिछे जो तुसी reaction देखिया उस दी कार्बन डाइक सब्सक्राइब देखो तो दो ते रेक्शन देखाई देरिया ओं मैग पर मैगनेट भी बना रहा पोटार्शियम बाइक कार्बोनेट भी बना रहा और मैगनेज डायक्साइड भी बना रहा आल ओफ दीज properties of km rad अच्शन विड़ीट पहला नहीं होनद दिखो को प्रोप्पटी देंसं क्वेश्चन आय रहा करदें दा एक हाओ kiem Nav 4 by Aks है रहार पांचो take guys हीट काद या ता एक एक टू मनों फोर देंदर चेंज हो जेगा नाल एक एम एन ओ टू और ऑक्सिजिन वी सानु देगा अगर इससे नों असी के टूमनों फोर जो सदू परड़क्ट मिलया सी इस परड़क्ट नूं असी फिर तो हीट कर गए ता हीट करनतों बाद एक के टूमन ओ थ्री और ऑक्सिजिन मॉलेकिल ने अंदर पताशियम मैगनेट पताशियम मैगनेट आएन और ऑक्सिजिन चे चेंज हो जेगा action of cold sulfuric acid मतलब के Kmn4 नो cold H2SO4 दिनल रेक्शन करवाय जावे तसनु मेलन वाला product Mn2O7 Mn2O7 potassium hydrogen sulfate और water होएगा Mn2O7 जो है यह molecule unstable है ज्यादा समय तक यह product अपनी individuality जा अपनी जो विजूद है बनाई नहीं रख़दा यह टुटी जन्दा है और टुटन तो बाद यह MnO2 और oxygen दे अंदर change हो जेगा magnesium dioxide ion दे अंदर cold reaction तो बाद अगर action hot reaction देखिए तो मतलब जो असी Kmn4 और sulfuric acid mix करा test tube दे अंदर उसनु अगर थोड़ा सा heat कर देता जावे तो heat करन तो बाद सानु ए रेक्शन मिलेगी 4 molecules of MnSO4 फिर सानु magnesium sulfate मिलेगा potassium sulfate मिलेगा magnesium sulfate potassium sulfate 5 oxygen molecules 6 water अगर असी heat दे अंदर reaction कर दे अगर cold reaction कर दे ता सानु देखो potassium hydrogen sulfate मिल रहे है potassium sulfate नहीं मिल रहे है और magnesium जड़ा है Mn2O7 जो unstable product मिल रहे है जन्हों की इथे सानु magnesium sulfate मिलेगा hydrogen दे नाल Kmno4 नो अगर hydrogen reaction किता जावे ता ए KOH और MnO2 दे अंदर change होएगा oxidizing property Kmno4 दे देखी जावे oxidizing property दे अंदर सादे कुल multiple bond multiple bond unsaturated hydrocarbon है उन्हा unsaturated hydrocarbon दा जो सनु water ना reaction करवा रहे हैं और जो ए oxygen है ए सनु Kmno4 तो आ रहे हैं इसनों आसी as a oxidizing agent दी तरह यूस कर दे हैं जदो ए दे विच्चो एक oxygen आके reaction दे अंदर participate करेगी और alkaline Kmno4 जो ए बाउंड है एक bond तोटेगा एक bond तोटेगा एक bond तोटन तो बाद एक OH आइन इस carbonal और एक OH आइन इस carbonal लगेगा मतलब water दे अंदर H और OH तो है और एक ए वाला OH मानलों इस carbon बनते गया और एक ह और Aो OH जब इस carbon बनते गया तो डाई ओल एक अनसैचुरेटरड अलकीन डावल बॉंड दे उप्ते दो ओच बॉंड ले आदे लई आसी केमनो फोर दा यूज कर सकते हैं अलकलाइन केमनो फोर वाटर दी प्रेसंस चे सानू डावल बॉंड नो तोड़के डाई ओल प्रड़क्ट देगा Oxidation of H2S2S मतलब ए जो केमनो फोर है ए एक टू एस नो एस दे अंदर चेंज करेगा Oxidation करवा करके सब तो पहला केमनो फोर सुल्फिरिक एसने रेक्शन करके जो ए बेसिक रेक्शन देगा सानू K2SO4, MnSO4, potassium sulfate, magnesium sulfate और 3 water molecule 5 oxygen और 5H2S बैलन्स करना लिए ऐसी 5 oxygen दे लिखिया और सानू ए देगा 5 water molecule और 5S जोड़ो इसनू जो कट सकता है Cross cutting हो सकती उसनू कट दो बाक्की जोड़न तो बाद सानू basic reaction जड़ी है ए मिल रही है तो ए जो reaction करनदा तरीका है इसनू तुसी प्लस वन दे अंदर redox reaction दे अंदर पहलना कर चुके हो Oxidation Oxidation of KNO2 KNO2 KMNO4 Sulfuric SNL पहलना तो basic यह वाली reaction ही देगा देन KNO2 5 Oxygen दो बालस करके लिखन तो बाद Redox reaction जड़ी सादी इस दिरक के दी आएगी और Oxidation of ferosulfate फिर से KMNO4 Sulfuric SNL basic यही प्लस देगा or ferosulfate sulfuric sulfate or 5 Oxygen in all these products basic reaction is this one very important reaction है oxidizing property of KMNO4 oxidizing property KMNO4 in neutral medium KMNO4 in neutral medium KMNO4 water देनल करके 2 KOH or 2 MNO2 or 3 Oxygen MNSO4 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 manganese sulfate water oxygen देनल MNO2 or sulfuric acid देगा KOH sulfuric acid देनल this one तो neutral medium दे अंदर KMNO4 दा neutral medium property निशो करर्ण ली सानू आतेन basic reaction पेला लिखणिया पैड़ घंगिया उस्तो बाद इन दा add up किता add करनत बाद final एरेक्शिन साथी बनी तो साथी इस तो फाईनल एरेक्शिन है यह क्यामनों फोर्दी प्रोपर्टी इन नूट्रल मीडियम नूदर्स आ रही है यूजो पतासियम परमेगनेट यूज बेर रेजंट अलकलाइन पतासियम परमेगनेट फॉर डेट्टिंग दा प्रजिंस ओ अन सेटुरेशियन इन कंपाउट अन सेटुरेशियन मतलव करबन करबन डबल बांड या ट्रिपल बांड अंदर अगर अन सेटुरेशियन होएगी तह उस जगाते डवल डाई ओल ओच ओएच आजेगा तो इस तरीके नाल असी किसी जगाते अन सेटुरेशियन नूचेक करने लिए जो अलकलाइन केमन फोर से बेर रेजेंट भी क्या जान्दाया उस दा सी यूज कर लेने हैं वाले मेर्टिकल टाइट्रेशन मतलग लैब दे अंदर बहुत सारी यां टाइट्रेशन प्रेक्टिकल जिनन दे अंदर टाइट्रेशन विद ऑग्जालिक ऐसेड फैर सलफेट रो हाइड यूज परक्साइ पहले इस दिया रेक्शन देख चुके हैं डिस इन फैक्टेंट जिमें के होन करोना दे समेचे लोका ने अपने करे केमनो फोर लेके आए और बाल्टी दे अंदर दो चुतकी केमनो फोर कोल के लाल पानी बना लिया जो बाहरों आई होई सबजी जो तो ती जा सक दिया उस सबजी जो रोड साइड ते चार्ट वगएरा बेच देया ओवी अपने कोल एक केमनो फोर रख देया ओकी कर देया कि जो जूठे बरतन है उसनु एक वार इस दिंदर डिप करके कर लें देया उसनु डिस इंफेक्ट करने लिए अपने बरतना नों जो सबजी आनों सीसदा इसकर दिया। Detecting halide in quantitative analysis MnO4 Mn का oxidation state है plus 6 unstable MnO4 oxidized to plus 7 MnO2 oxidized to plus 4 तो इस तरह निज़ी तो ही reaction से गया यह भी तुसी पढ़ चुके हो प्लस वन दे अंदर redox reaction दे अंदर disproportion reaction दे अंदर इस तरह के दिरेक्शन पढ़ चुके हो कि MnO4 ए अगर प्लस 6 oxidation state रख रहा तो आसी देह देया कि इस तो जो बनन वाले product है और दो त्रिके दी oxidation state एक तो मेन oxidation state तो कट वाले ते भी जा रहे ने एक इस तो वद ते भी जा रहे ने मतला oxidation वाद भी रही है कट भी रही है oxidation भी हो रही है reduction भी हो रही है तो यह इस तरह के नल disproportion reaction जडिया यह भी शो करदा है कि MnO4 होन तक जो पढ़े हा multiple choice question Kmno4 is used as oxidizing agent reducing agent redux agent or all of above that is oxidizing agent Kmno4 भी use कर दिया K2Cr2O7 भी आसी oxidizing agent तरह use कर दिया what is used for detecting unsaturated in organic compound unsaturation delay आसी alkaline Kmno4 use कर दिया रिजिन क्या है alkaline potassium permagnate complete the following reactions Kmno4 3H2 hydrogenal react करेगा तो क्या बनाएगा को अच अमनो टू और दिस वन दिस वन और दिस वन को अच मनो टू और वाटर देखो पेल अम सब दे अंदर मनो टू भी बढ़े आसी वाटर भी बढ़े ही बटर देखो दो molecule water दे और दो molecule MnO2 दे और दो molecule KOH दे यह है इस reaction दा जो परड़क्ट कम्प्लीट दा following reaction MnO2 KOH KClO3 KClO3 देना लिया ही reaction करें असी KCl दी जगा ते KClO2 भी यूज़ करके देखा थी गा तो इस वन इस नॉट अंसर के MnO4 इस मे भी क्योंकि KmNO4 बने थी K2 MnO